हेलो स्टुडेंट आज हमारी हिंदी की क्लास है और इस क्लास में हम आज पाठ सत्रा पाठ सत्रा जिसका नाम है संयुक्त अक्षर आपको मैं संयुक्त अक्षर क्या होते हैं उन्हें कैसे लिखा जाता है इस वीडियो बे ये सब चीज आपको पढ़ाऊंगी भी और लिखना भी सिखाऊंगी, तो चली हम लोग स्टार्ट करते हैं, सैयुत अक्षर, सैयुत अक्षर क्या होता है, सैयुत तो मतलब क्या होता है, दो अक्षर को मिला कर, जब एक अक्षर बनता है, उसको हम कहते हैं सै युकतक्षर देखें कभी क्यों होता है आपने आपकी वर्ण माला में स्वर और व्यंजन दोनों पड़े हैं स्वर क्या होते हैं चोटा अनार से लेकर खाली तक और व्यंजन कबुतर से लेकर शत्रग्य यहां तक तो स्टुडेंट जब दो व्यंजन व्यंजन जो कबुतर स स्टार्ट होते हैं तो दो व्यंजन मिलकर अपना अपना रूप्त समाप्त करके एक नए शब्द का निर्मान करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है एक नया रूप रहता है उसका उसे हम कहते हैं सईयुक्त अक्षर दो व्यंजन मिलकर एक नया रूप ले लेते हैं उसे कहते है सायूक्त अक्षर तो सायूक्त अक्षर कैसे बनते हैं देखें मैं आपको बताती हूँ हमने कहा दो व्यांजन लेकर तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे क ये क्या है व्यांजन है का कबूतर का एक अक्षर है ये व्यांजन में आता है तो का उसमें आप छोटा सा इस तरह से हलंत लगा दीजिये नीचे और उसके बाद प्लस आप प्लस का साइन लगाएंगे प्लस का साइन और शटकोण का का प्लस शटकोण का आप देखिए यहाँ एक सईयों तक्षर बनेगा शट्रिय का आपने ये पढ़ा होगा शट्रिय का अक्षर शट्रिय का शमा और बहुत सारे से एक नए नए शब्द बनते हैं तो क्षमा के लिए आपको इसको यूज़ करना पड़ेगा इस अक्षर को अब ये अक्षर बनता कैसे है का प्लस शटकोण का इन दोनों को जब आपस में बिला कर लिख दिया जाता है तो ये एक नए रूप ले लिता है जो की शट्रिय का तो स्टुडेंट आपको मैंने बता दिया कि शट्रिय का कैसे बनता है देखिए अब हम इससे एक शब्द भी बना देते हैं शमा आगे समझ में आपको सेव तक्षर क्या होते हैंगे अब मैं आपको दूसरा बताती हूँ कि तरा जुबां नीचे हमने हलंच लगाया प्लस का साइन लगाया कि रड़ प्लस रहरा सी का अब ये दोनों का मिलाकर कौंसा सही तक्षर बनेगा त्रा त्रिशूलका देखिए यह बन गए हमारा त्रा त्रिशूलका अब इससे आपको एक शब्द बनाना बताती हूं त्रीदेव आप त्रीदेव कौन से होते हैं ब्रह्मा विष्णु महेश तो त्रीदेव आपको लिखना है तो आपको इस अक्षर को लिखना पड़ेगा अब यह अक्षर कैसे बनता है ता और रा को जब हमने साथ में बनाया मिला कर लिखा तो इस नए रूप का जन्म हुआ मतलब द्रह जैसे आपने श्या बनाये था उसी तरहीं से यह तरह बनता है यह संइयों तो अक्षर कहलाते हैं आप मैं आपको एक और नया अक्षर बताती हूं ज़ा जा में भी हम इस तरीके से हलंद लगा देंगे यह क्या बना हमारा जा जा जहाज का प्लस यह अक्षर पड़ा है आपने या खाली जा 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 या तो यह क्या बन जाएगा देखिए यह ज्यानी का यह देखिए जा प्लस या खाली तो ये बन गया हमारा ग्या ग्यानी ग्या ग्यानी का ये देखिए अब सहीट अक्षर मैंने आपको तीन बता दिये एक्ष्या त्र और ग्या शत्रग्या जब हम वर्ण माला पढ़ते हैं तीनों अक्षर हमारे सहित अक्षर में आते हैं शत्रग्या ये बनते कैसे हैं का प्लस शा शा बन गया ता प्लस रा तरा जा प्लस यह खाली गया तो student आपको इस समझ में आ गए होंगे आप इनको अपनी बुक में इसी तरीकी से पढ़िए आपकी बुक में पार्ट सत्रा ज लिए गये हैं तो आपको इसली समझ में आ जाएंगे थैंक्यू student